इस पोईटरी का जो मकसद है वो सिर्फ और सिर्फ प्यार दिखाना है तो अगर आप इसको मजभ से जोड़कर देखोगे तो मेरा लिखना मुकमल नहीं होगा आप लोग किसी का इश्क मुकमल नहीं कर सकते हो ठीक है लेकिन किसी का लिखना तो मुकमल करी सकते हो कि मैं मंदिर के आगे बैठा था वो मस्जित के आगे बैठी थी मैं पंडिच जी का बेटा था वो काजी सहाब की बेटी थी मैं उसके गली में बैठा रहता था वो बुर्खे में गुजरती थी मैं उसके गली में बैठा रहता था वो बुर्खे में गुजरती थी मैं काहल था उसके आँखों का वो मेरे नजर पर मरती थी मैं खड़ा रहता था चौराहे पर मैं खड़ा रहता था चौराहे पर वो भी छत पर चड़ती थी मैं पूजा कर आता था मजारों की वो मंदिर में नमाज पढ़ती थी वो होली पे मुझे रंग लगाती मैं ईद का जश्न मनाता था वो होली पे मुझे रंग लगाती मैं ईद का जश्न मनाता था वो वेश्नो देवी जाती थी मैं हाजी अली हो आता था वो मुझको कुरान सिखाती मैं उसको वेद समझाता था वो राम के भजन गाती थी मैं उसको अजान सुनाता था उसे मांगता था मैं मेरे रब से उसे मांगता था मैं मेरे रब से वो अलला से मेरी दूआ करती थी ये सब उन दिनों के बात है जिब वो मेरी हुआ करती थी मुवी हो या रियलिटी अगर ऐसा इश्क असानी से मुकमल हो जाए तो मजा नहीं आता ना तो फिर इस मज़भी इश्क का ऐसा अंजाम हुआ कि फिर इस मज़भी इश्क का ऐसा अंजाम हुआ वो मुसल्मानों में हो गई और मैं हिंदूों में बदनाम हूँ मैं इस्वर के आगे रोता था वो अल्ला के आगे रोती थी मैं पंडीजी का बेटा था वो काजी सहाब की बेटी थी कि रोते रोते हम लोगों की तब शाम ढला करती थी अपने अब्बू से छुपकर वो मस्जित के पीछे मिला करती थी कि रोते रोते तब हम लोगों की शाम ढला करती थी अपने अब्बू से छुपकर वो मश्जित के पीछे मिला करती थी मैं पिघल जाता था बर्फ सा वो जब भी छुआ करती थी ये सब उन दिनों की बात है ये सब उन दिनों की बात है जब वो मेरी हुआ करती थी कुछ मजभी कीड़े आकर हमारी दुनिया उजाड गए जो खुदा से ना हारे थे वो खुदा के बंदों से हार गए कि कुछ मजभी कीड़े आकर हमारी दुनिया उजाड गए जो खुदा से ना हारे थे वो खुदा के बंदों से हार गए जीतने की कोई गुंजाइश न थी मैं इश्ट कहारा बाजी था जो उसका निकाह कराने आया था वो उसी का बाप काजी था जो गुंज रही थी मेरे कानों में वो उसके शादी की सहनाई थी मैं कलियां बिछा रहा था राहों में आज मेरी जान की विदाई थी मैं वही मंदिर में बैठा था मैं वही मंदिर में बैठा था पर आज वो डोली में बैठी थी मैं पंडिच जी का बेटा था वो काजी सहाब की बेटी थी